StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ IAS। दोस्तों, अगर हम हमारे स्टूडेंट लाइफ की बात करें तो हमेशा से हमारी स्टूडेंट लाइफ के दो इंपॉर्टेंट पड़ाव माने जाते रहे हैं। पहला है टेंथ के एग्जाम्स, दूसरा है ट्वेल्थ के एग्जाम्स। दोनों ही बोर्ड एग्जाम्स होते हैं एंड दोनों के ही मार्क्स इंपॉर्टेंट माने जाते रहे हैं। खास करके अगर हम ट्वेल्थ एग्जाम्स की बात करें तो ट्वेल्थ के रिजल्ट के बेसिस पर यह तय होता आया है कि स्टूडेंट फ्यूचर में किस कॉलेज में पढ़ेगा, किस स्ट्रीम में पढ़ेगा एंड उसका करियर किस दिशा में आगे बढ़ेगा। केवल करियर ही नहीं, अगर हम ट्वेल्थ के रिजल्ट्स की बात करें तो इससे ये भी तय होता आया है कि हमारी सोसाइटी, हमारे फ्रेंड्स, हमारे रिलेटिव्स, इवन हमारे पेरेंट्स का नज़रिया हमारे प्रति क्या होने वाला है। ये अक्सर देखा जाता रहा है कि कई सारे स्टूडेंट्स फॉर्चुनेटली अच्छे नंबर लेकर, ट्वेल्थ में अच्छे नंबर लेकर बड़े-बड़े शहरों में अच्छी-अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला ले लेते थे। वहीं उनके फ्रेंड्स जिन्होंने शायद उन्हीं के बराबर मेहनत की हो, लेकिन क्योंकि उनके ट्वेल्थ में नंबर अच्छे नहीं आए, वो अच्छे यूनिवर्सिटीज़, अच्छे कॉलेजेस से चूक जाते थे। यही एक वजह थी, यही पीयर प्रेशर हमेशा से एक वजह रहा है कि ट्वेल्थ का स्टूडेंट हमेशा से डिप्रेशन में, परेशानी में रहता रहा है, क्योंकि फ्यूचर की चिंता ट्वेल्थ के स्टूडेंट को हमेशा सताती रही है। इस बैकग्राउंड में सरकार न्यू एजुकेशन पॉलिसी लेकर आई, जिसके तहत ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स को इस प्रक्रिया से राहत देने की कोशिश की गई। राहत कैसे? एक नया एग्जाम लाकर, जिसे CUET कहा गया। पिछले दो से तीन वर्षों में ये CUET के ऊपर आपने काफ़ी चर्चा सुनी होगी। दो बज़वर्ड्स बने, एक है CUET, दूसरा है NAT। आज हम इन्हीं वर्ड्स के ऊपर चर्चा करेंगे, जानेंगे कि ये CUET का एग्ज़ाम है क्या, किस तरह से जो स्टूडेंट्स हैं उनको एक राहत की सांस मिली है और जो CUET का एग्ज़ाम है वो किस तरह से हमें मदद करने वाला है, किस तरह से आपका करियर इससे आगे बढ़ेगा। आज इसके ऊपर हम बात करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए। सबसे पहले CUET की बात करते हैं कि ये है क्या। It stands for common university entrance test. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ट्वेल्थ के एग्जाम्स को अगेन एक रिप्लेस करता हुआ, रिप्लेस इन द सेंस कि ट्वेल्थ का एग्जाम खत्म ही हो गया ऐसा नहीं है। ट्वेल्थ के एग्जाम्स को सिलेक्शन का क्राइटेरिया नहीं रहेगा, इस तरह से सिलेक्शन का क्राइटेरिया जो है वो रिप्लेस करता हुआ एग्जाम CUET निकल कर आया। क्या है ये? A single window opportunity to all the students across the nation. वो सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सिंगल विंडो अपॉर्चुनिटी जो कि किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में या फिर बहुत सारी अब स्टेट यूनिवर्सिटीज भी क्योंकि CUET के दायरे में आ चुकी हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज भी आ चुकी हैं। सो जो स्टूडेंट्स इन यूनिवर्सिटीज में दाखिला पाना चाहते हैं उनके लिए अब CUET का ये जो टेस्ट है ये देना अनिवार्य हो गया है।
अब ये एक ऐसा एग्जाम है दोस्तों जो कि सब्जेक्टिविटी को ख़त्म करता है, क्योंकि हमने ये अक्सर नोटिस किया होगा, आपने भी किया होगा अपने कजन्स के या अपने बड़े भाई बहनों के मामले में, कि कुछ बोर्ड्स ऐसे रहे हैं, जैसे सीबीएसई की बात करूं, जो कि काफ़ी ज़्यादा लीनियंट माने जाते रहे हैं in comparison to state board. जैसे कि मैं हरियाणा का जो स्टेट बोर्ड है उसकी बात करूं तो काफ़ी ज़्यादा टफ बोर्ड माना जाता रहा है। <clears throat> ऐसे में जो स्टूडेंट ट्वेल्थ हरियाणा बोर्ड से कर रहा है वो कहीं ना कहीं अक्सर एक बैकफुट पे रहा है in comparison to CBSE students. वहां पर एक कॉमन प्लेटफॉर्म आ गया, सबके लिए एक कॉमन यहाँ पे प्लेटफॉर्म आने से एक लेवल प्लेइंग फील्ड यहाँ पर हमें देखने को मिला है। <clears throat> दूसरा यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें एनटीए की, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की, तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी क्या है? देखिए एनटीए एक मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा लाया गया एक एजेंसी है जो कि CUET के एग्जाम को कंडक्ट कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है। सो, एक न्यूट्रल पार्टी, एक थर्ड पार्टी जो कि CUET का एग्जाम कंडक्ट कराती है। नाउ जैसे कि CUET की मैंने आपसे अभी बात की कि भाई काफ़ी ज़्यादा मदद इससे स्टूडेंट्स को मिल रही है। फिर से एक बार नज़र घुमा लेते हैं कि किस तरह से जो ट्वेल्थ का स्टूडेंट है उन्हें CUET के इस एग्जाम से मदद मिलेगी। सबसे पहले तो मैंने आपको यहाँ पे बताया दोस्तों कि काफ़ी स्ट्रेसफुल रहता था ट्वेल्थ का वो एग्ज़ाम, क्योंकि ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में नंबर हमें ये तय करते थे कि किस कॉलेज में हम जाने वाले हैं। तो एक स्ट्रेस से यहाँ पे निजात मिलने की उम्मीद यहाँ पे जताई जा रही है कि भाई जो स्टूडेंट है उन्हें ट्वेल्थ के एग्जाम को लेकर परेशान होने की जरूरत नहीं रह गई है उतनी ज़्यादा। दूसरा यहाँ पर ये कि भाई क्योंकि ट्वेल्थ का एग्जाम जो है अलग अलग बोर्ड्स कंडक्ट कराते थे, उनकी अपनी अपनी Syllabus को लेकर रिक्वायरमेंट्स अलग होती थी, टाइपोलॉजी ऑफ क्वेश्चन अलग होता था, सब्जेक्टिविटी का लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता था। अब वो सब फैक्टर्स यहाँ से एलिमिनेट हो गए हैं एंड अब जो CUET का एग्जाम है यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन आ गई है। आप दिल्ली से हैं, आप हरियाणा से हैं, आप तमिलनाडु से हैं, कहीं से भी हैं, आपके लिए एग्जाम एक हो चुका है। सो एंड वो भी क्योंकि ऑब्जेक्टिव टेस्ट है तो यहाँ पे जो सब्जेक्टिविटी का जो गेम था वो खत्म हो गया है। अक्सर हमारे टीचर हमें मजाक करते थे कि अगर भाई तुम्हारा जो एग्जामिनर है अगर उसका मूड अच्छा नहीं है तो समझ लो कि आपका जो एग्जाम दिया है उसे दोबारा देना पड़ सकता है क्योंकि उसमें अच्छे नंबर नहीं आएंगे। अब ये सामने वाले एग्जामिनर के मूड पे हमारा करियर डिपेंड हो जाता था, वो चीज़ यहाँ पे कहीं ना कहीं एलिमिनेट हुई है, राइट। चलिए दूसरा है ये, इसमें क्योंकि मैंने आपको बताया कि सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, सो आपकी आंसर शीट वहां पे खराब हो गई, उसमें इंक, पेन की इंक लीक लीक हो गई जिसकी वजह से नंबर अच्छे नहीं आए, इस तरह की सभी जो परेशानियां थी वो पीछे छूट जाती हैं। दूसरी बात ये कि क्योंकि ये जो CUET का एग्जाम है इसका Syllabus वही है जो कि आप ट्वेल्थ में अक्सर पढ़ते हैं। अपनी जो जर्नी है, स्कूल जर्नी, उसमें जो ट्वेल्थ का एग्जाम आप देते हैं वही Syllabus आपके सीयूईटी के एग्जाम में भी आता है। इसकी वजह से आपको अलग से कोई यहाँ पे Syllabus पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो ट्वेल्थ का एग्जाम है उसी को इन डेप्थ जाकर आपको पढ़ना है सीयूईटी की तैयारी करने के लिए। साथ ही में सीयूईटी आने से काफी ज्यादा फ्रीडम स्टूडेंट्स को मिला है। वो फ्रीडम कैसे मिला है? वो फ्रीडम इस तरह से मिला है क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट्स को कई सारी लैंग्वेजेस, कई सारे डोमेन सब्जेक्ट्स का आपको एक फ्रीडम दे दिया गया है, चॉइस दे दी गई है। आप अपनी मर्जी के हिसाब से एंड यूनिवर्सिटी, जिस यूनिवर्सिटी में आप जाना चाहते हैं, जिस कॉलेज में आप जाना चाहते हैं, जिस कोर्स को आप लेना चाहते हैं, उस कोर्स की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप यहाँ पे सब्जेक्ट्स को चूज करके सीयूईटी में अपीयर हो सकते हैं। मैं आपको याद दिलवा दूं, जब हमने भी ट्वेल्थ की थी तो दिल्ली यूनिवर्सिटी का खास करके ये रहता था कि आपके पांच सब्जेक्ट्स में से टॉप फोर के मार्क्स यहाँ पे गिने जाते थे। अब मेरे केस में ही अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करूँ तो मैंने ट्वेल्थ में कॉमर्स ली हुई थी और मैंने ट्वेल्थ के बाद यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी में जब एडमिशन लिया तो बीए हिस्ट्री ऑनर्स में एडमिशन लिया। उस बीए हिस्ट्री ऑनर्स में जब मैंने एडमिशन लिया तो कॉमर्स में मेरे जो टॉप फोर एग्जाम्स थे उनके नंबर्स को काउंट किया गया था। अब ऐसे में उस हो सकता है it is very much possible कि जैसे मेरे केस में भी अगर मैं कहूँ वो फोर जो टॉप एग्जाम थे उन उनमें से तीन में ऑलरेडी मेरे नंबर काफ़ी कम थे क्योंकि कॉमर्स मुझे उतनी रास नहीं आई, जिसकी वजह से मेरी जो करियर सिलेक्शन थी या जो फिर मेरी डिग्री सिलेक्शन थी वो कहीं ना कहीं प्रभावित हुई। यहाँ पे स्टूडेंट्स के पास ये ऑप्शन आ गया है कि आपने ट्वेल्थ में जैसा मर्जी परफॉर्म किया हो, it does not much matter much, क्योंकि आप यहाँ पे ट्वेल्थ के बाद भी जब सीयूईटी का एग्जाम दे रहे हैं तो अपनी चॉइस के इस हिसाब से आप दोबारा से इन सब्जेक्ट्स को चूज कर सकते हैं। सो, आपको एक बहुत ही वाइड यहाँ पे लिस्ट मिलती है जिसमें से आप सब्जेक्ट्स चूज करते हैं, जिसमें आपको 33 languages, 27 domain subjects and general test जैसा जो हमारा टेस्ट है उसको अपीयर करने के लिए, उसमें अपीयर करने के लिए मौका मिलता है। नाउ क्वेश्चन है कि how will I prepare for both CUET and board examinations. तो इसका आंसर मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूं कि भाई जो Syllabus है ट्वेल्थ का वही Syllabus सीयूईटी में पूछा जाएगा। थोड़ा सा जो डिफरेंस आ जाता है वो ये आ जाता है कि मान लीजिए मैंने ट्वेल्थ में साइंस ली हुई थी और जिस यूनिवर्सिटी में मैं जाना चाहता हूं बीटेक करने के लिए या बीएससी करने के लिए, उस यूनिवर्सिटी में साइंस के साथ साथ जीटी यानी कि जनरल नॉलेज टेस्ट भी मांग लिया गया, तो मुझे जनरल नॉलेज टेस्ट के लिए यहाँ पे अलग से तैयारी करनी पड़ सकती है।
बट अदरवाइज जो Syllabus है वो सेम रहने वाला है, राइट। जो ट्वेल्थ का Syllabus है वही Syllabus आपका सीयूईटी में रहने वाला है, कुछ बारिंग सम पेपर्स जिनको आपको अलग से मेहनत करनी पड़ेगी। अदरवाइज जो बोर्ड में आप मेहनत कर रहे हैं वो आपकी काफी हद तक मेहनत करती है जब आप सीयूईटी की तैयारी करते हैं। अगला सवाल क्या कहता है जी, will the board exam become redundant now? Now ये भी एक सवाल लाजमी है कि भाई अगर मुझे सीयूईटी के बेसिस पर ही कॉलेज मिलेगा तो क्या बोर्ड का एग्जाम रिडंडेंट हो जाएगा, क्या मुझे ट्वेल्थ का एग्जाम देने की जरूरत नहीं रहेगी? तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जिस यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन पाना चाहते हैं वो यूनिवर्सिटी आज की डेट में भी ट्वेल्थ के एग्जाम को बेसिक क्राइटेरिया मान के चलती है। आपको क्वालिफाइंग क्राइटेरिया जो है वो ट्वेल्थ का एग्जाम रहने ही वाला है। सो ट्वेल्थ एंड उसमें भी ये डिसाइड किया जा सकता है या फिर ये कहा जा सकता है कि ट्वेल्थ में आपके लेट्स से सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आप लेट्स से दिल्ली यूनिवर्सिटी में बीए हिस्ट्री ऑनर्स के लिए जाना चाहते हैं, एक पर्टिकुलर कॉलेज में जाना चाहते हैं, तो वहाँ पे रिक्वायरमेंट ये रखी जा सकती है कि भाई आपको ट्वेल्थ में लेट्स से इतने मिनिमम मार्क्स लेकर आने होंगे तभी आप उसमें जा सकते हैं। सो बेसिकली ट्वेल्थ का जो मार्क्स हैं वो रिडंडेंट नहीं हो गए, ओनली डिफरेंस is कि भाई अब यहाँ पर 98, 99.5, 99, कई बार तो हमें 100% भी देखने को मिलता था कि भाई 100% स्टूडेंट्स नंबर लेकर आ जाते थे और केवल उन्हीं को अच्छे अच्छे कॉलेजेस मिलते थे, वो यहाँ पे खत्म हो गया है। यहाँ पर बेसिक रिक्वायरमेंट हो सकती है लेट्स से 70% या 80% की कि भाई इतने आपको ट्वेल्थ में लाने हैं तब जाके आपका सीयूईटी का रिजल्ट माना जाएगा, वो हो सकती है। इस वजह से ट्वेल्थ का एग्जाम जो है वो रिडंडेंट नहीं हो जाता है। Now which central universities are participating in this CUET 2024 examination? So basically एक बहुत ही लंबी चौड़ी लिस्ट है, एक बहुत ही एक्सपेंडिंग लिस्ट है। Not only central universities, state universities, deemed universities and private universities are also participating in this whole examination. So आप यहाँ पे लिस्ट देखना चाहें तो आपके सामने ये लिस्ट है, बहुत ही लंबी चौड़ी लिस्ट है। आप इस लिस्ट को जाकर cuet.samarth.ac.in पर भी जाके देख सकते हैं। सो आप देखिए जितनी भी हमारी टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं इंडिया में वो सारी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी है, वो बीएचयू है, फिर Aligarh Muslim university, central university of Tamil Nadu, Jamia हो गई। सो, सारी की सारी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़, चाहे वो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे। सो ये ये लिस्ट जो है आप यहाँ पे स्टेट यूनिवर्सिटीज़ की देख रहे हैं। सो ये स्टेट यूनिवर्सिटीज़ की ही लिस्ट आप देख रहे हैं चल रही है। उसके बाद आप यहाँ पे पाएंगे ये प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ आ जाती हैं, राइट। ये प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट आप यहाँ पे देख रहे हैं। नाउ अगला क्या क्वेश्चन है, कहता है जी is it compulsory for a candidate who desire to join central university to appear for CUET 2024? So basically yes, it is now required that you appear for CUET and you score well in CUET if you want to get admission into central university. In fact जितनी भी लिस्ट हमने यहाँ पे अभी देखी यूनिवर्सिटीज़ की, उन सभी में से अगर आप किसी में भी एडमिशन पाना चाहते हैं तो आपको इस एग्जाम के लिए अपीयर करना पड़ेगा। When is the exam going to be held? Now यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि आपका जो CUET exam है ये आपके ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स को ओवर होने के बाद ही कंडक्ट कराया जाए। सो मिड ऑफ मई से लेकर इसको लगभग पंद्रह दिन की अवधि हमें देखने को मिलती है कि उस पंद्रह दिन की अवधि में ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है। So what is the mode of conducting the exam? जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो हमारा ट्वेल्थ का एग्जाम है एक सब्जेक्टिव एग्जाम है, आपको आंसर शीट्स लिखनी रहती हैं वहाँ पर तीन तीन घंटे के लिए। यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, ये एक सीबीटी बेस्ड यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। सो बेसिकली एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे एंड कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने की वजह से आपको इसको कंप्यूटर सेंटर पे बैठकर इस एग्जाम के लिए आप अपीयर करेंगे, right. Now what is the pattern of the test? जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्योंकि ऑब्जेक्टिव टेस्ट है ये, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दे दिए जाएंगे जिसको आपको अटेम्प्ट करना है। Now what is the structure of CUET exam? So basically मैं यहाँ पे 2023 का जो स्ट्रक्चर है वो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। 2024 में भी यही स्ट्रक्चर रहने वाला है जो कि 2023 में हमें देखने को मिला। मैं आपको बताऊं यहाँ पे तीन सेक्शंस में इस पूरे के पूरे एग्जाम को डिवाइड किया गया है, जिसमें सेक्शन वन जो है वो फर्दर सब डिवाइडेड है। सेक्शन वन जो है, section one A and section one B में फर्दर सब डिवाइडेड है एंड इन दोनों ही सब सेक्शंस में हमें लगभग 33 लैंग्वेजेस देखने को मिलती हैं। सेक्शन वन ए में 13 लैंग्वेजेस हैं एंड सेक्शन वन बी में 20 लैंग्वेजेस हैं। सेक्शन टू में there are 27 domain subjects and section three जो है वो जनरल टेस्ट का एक पेपर रहता है। सवाल उठता है, कई एक भी नहीं, कई सारे सवाल उठते हैं। पहला तो सवाल ये कि क्या मुझे हर सेक्शन में से एक या दो सब्जेक्ट्स को चूज करना होगा, या फिर मैं किसी सेक्शन को स्किप कर सकता हूं, या फिर यहाँ पे मुझे सेक्शन ए में से एक लैंग्वेज लेनी है, सेक्शन बी में से वन बी में से मेरे को दो लैंग्वेजेस या एक लैंग्वेज लेनी है, डोमेन में से मुझे कितने लेने हैं। ये कई सारे सवाल उठने लाजमी हैं। इन्हीं के ऊपर अब हम यहाँ पे थोड़ी सी चर्चा करेंगे। सो, यहाँ पर एक बार मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ। कहता है जी CUET offers a bouquet of languages, subjects, GT covering most of the subjects and languages offered by most of the universities. एक चीज को मानकर चलिए कि भाई यहाँ पर ये कंप्लीटली आपकी मर्जी भी नहीं है, एनटीए की मर्जी भी नहीं है कि आप कौन से सब्जेक्ट्स में अपीयर करेंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले ये तय करना होगा कि आपकी टारगेट यूनिवर्सिटी कौन सी है। सो बेसिकली पहले तो आपकी टारगेट यूनिवर्सिटी, उसके अलावा टारगेट कॉलेज कौन सा है उस यूनिवर्सिटी में, एंड उससे भी बड़ी बात कि आप किस स्ट्रीम में जाना चाहते हैं, टारगेट स्ट्रीम क्या है, राइट। उस इन तीनों के कॉम्बिनेशन के बेसिस पे ये तय होगा कि आप इनमें से किन किन सब्जेक्ट्स का एग्जाम देने वाले हैं सीयूईटी के तहत। इसको थोड़ा सा और डिटेल में हम डिस्कस करेंगे आने वाली स्लाइड्स में। ना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन सेक्शंस में ये पूरा का पूरा एग्जाम डिवाइडेड है। इन तीन सेक्शंस में तीन अलग-अलग फील्ड्स के जुड़े हुए सब्जेक्ट्स हमें देखने को मिल रहे हैं। सेक्शन वन, उसमें भी वन ए एंड वन बी, जिसमें कि हमें थर्टीन लैंग्वेजेस वन ए में एंड ट्वेंटी लैंग्वेजेस वन बी में देखने को मिलती हैं। ये जितने भी यहाँ पे टोटल थर्टी थ्री एग्जाम्स हो गए लैंग्वेजेस के, ये थर्टी थ्री के थर्टी थ्री जो एग्जाम्स होंगे लैंग्वेजेस के, ये किस पैटर्न पे कंडक्ट कराए जाएंगे। मान लीजिए मैंने इसमें से दो लैंग्वेजेस ले ली, हिंदी एंड इंग्लिश मैंने ले ली, तो मेरे दो पेपर यहाँ पर ये गिने गए। ये दो पेपर जो हैं मैं किस तरह से दूंगा, तो हर पेपर में फिफ्टी क्वेश्चंस आने वाले हैं, ईच लैंग्वेज से जुड़े हुए फिफ्टी क्वेश्चंस आएंगे। सो लेट्स से मैंने हिंदी एंड इंग्लिश ये दो लैंग्वेजेस को चूज किया, so I will be giving two papers, one is of Hindi and the other is of English. English के फिफ्टी क्वेश्चंस में से मुझे फोर्टी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होगा in a span of forty five minutes. Similarly Hindi अगर मैंने चूज की है तो अगेन फिफ्टी क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से फोर्टी जो क्वेश्चंस हैं वो मुझे अटेम्प्ट करने होंगे again in a span of forty five minutes. It is very much possible कि मैं एक लैंग्वेज यहां से ले लूं, दो लैंग्वेज यहां से ले लूं, तीन लैंग्वेज यहां से ले लूं, चार लैंग्वेज सेक्शन वन ए से ले लूं एंड दो लैंग्वेज यहां से ले लूं। It is also very much possible कि मैं सेक्शन वन ए से एक भी लैंग्वेज ना लूं, सेक्शन वन बी से ही सारी लैंग्वेजेस लूं। And it is also very much possible कि मैं जिस यूनिवर्सिटी, जिस कोर्स के लिए जाना चाहता हूं वहां पे लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट मांगी ही नहीं गई है, इसलिए मैं सेक्शन वन को कंप्लीटली स्किप कर देता हूं और सीधा सेक्शन टू के सब्जेक्ट्स जो हैं, दैट इज डोमेन सब्जेक्ट्स, उन पर जंप कर जाता हूं। बट इन एनी केस अगर मैं लैंग्वेज पेपर की बात करूं, यानी कि language section one A and one B की बात करूं, तो इसमें किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे? हम सब जानते हैं कि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, सीबीटी का क्योंकि टेस्ट है, तो इसमें language to be tested through reading comprehension, literary aptitude and vocabulary. So इस तरह के जो क्वेश्चंस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, लैंग्वेजेस कौन सी कौन सी हमें यहाँ पे दी गई हैं, कौन से ऑप्शंस हमें देखने को मिलते हैं, वो यहाँ पे आपके सामने लिखे हुए हैं। इसमें असमीज, बंगाली, इंग्लिश, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, मलयालम, मराठी, पंजाबी, उड़िया, तमिल, तेलुगु, उर्दू, ये सेक्शन वन ए की लैंग्वेजेस हैं। वन बी में ये सारी आप देख रहे हैं, इसमें कई सारी फॉरेन लैंग्वेजेस जैसे कि Russian, Chinese, Japanese, Tibetan, French, Spanish, German, Nepali, Persian, ये भी आ गई हैं। मोस्टली यहाँ पर आप देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी लैंग्वेजेस की आपको देखने को मिलती है।
Now section 2, domain specific subjects. Now it is very much possible कि मैंने ट्वेल्थ में B A, I mean twelfth में मेरे पास ह्यूमैनिटीज़ थी, जहाँ पे मेरे पास ह्यूमैनिटीज़ के कुछ सब्जेक्ट्स रहे होंगे, जैसे let's say, uh, history रही, पॉलिटिकल साइंस रही, इकोनॉमी रही। एंड मेरा एम है कि मैं अब दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से let's say history honours करना चाहता हूँ। अब मैंने जाकर देखा कि हिंदू कॉलेज CUET में या दिल्ली यूनिवर्सिटी CUET में अगर मैं ये पर्टिकुलर कोर्स लेना चाहता हूँ द हिंदू कॉलेज से, तो क्या डिमांड कर रही है, मैं वहां पे जाकर उनकी वेबसाइट पे चेक करूंगा, कॉलेज की वेबसाइट पे चेक करूंगा कि भाई पर्टिकुलर कोर्स के लिए मुझसे क्या डिमांड की जाती है, उस कोर्स की क्या डिमांड होगी वहां पे लिखा होगा। उसमें ये लिखा हो सकता है कि भाई अगर कोई स्टूडेंट हमारे कॉलेज से हिस्ट्री ऑनर्स की पढ़ाई करना चाहता है तो उसे हिंदी एंड इंग्लिश का एग्ज़ाम क्लियर करना होगा CUET में, प्लस डोमेन सब्जेक्ट्स में से उसमें हो सकता है कि लिखा हो हिस्ट्री आपको क्लियर करना है, पॉलिटिकल साइंस आपको क्लियर करना है, कुछ भी हो सकता है, एंड जीटी यानी कि जनरल टेस्ट जो कि सेक्शन 3 है ये क्लियर करना है। सो बेसिकली डोमेन सब्जेक्ट्स जो हैं ये तय करते हैं या मेरी मदद करते हैं कि किस स्ट्रीम में जाकर मैं अपनी ऑनर्स की डिग्री कर रहा हूं या फिर किस स्ट्रीम में जाकर मैं अपनी डिग्री को कंप्लीट कर रहा हूं। Now there is a list of 27 domain specific subjects जिनमें से मैं 1 2 3 4 5 चूज कर सकता हूं। एट द मैक्स टोटल जो है CUET के लिए मेरे पास 10 सब्जेक्ट्स को चूज करने का ऑप्शन है। ये 10 सब्जेक्ट्स जो है सेक्शन 1, 2 एंड 3 तीनों में से मिलाकर 10 सब्जेक्ट्स हैं। सो CUET का अगर मैं एग्जाम दे रहा हूं तो टोटल 3 सेक्शंस में से 10 पेपर्स यानी कि 10 सब्जेक्ट्स को मैं चूज करके एग्जाम दे सकता हूं। सो, इसमें से भी आप देखिए यहाँ पर टोटल 27 है। इस 27 में से depending on the needs of my college या depending on the needs of my course and college and university मैं यहाँ पे तय करता हूँ कि किस सब्जेक्ट के लिए मुझे यहाँ पे चूज करना है एंड अपीयर होना है। सो ये 27 सब्जेक्ट्स में आप यहाँ पे देखिए हर सब्जेक्ट की पेपर में 40 क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से आई मीन 50 क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से आपको 40 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। यहां पर आप देखेंगे कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे या कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होंगे जिन्हें अटेम्प्ट करने के लिए आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, but rest of the subjects में आपको सेम टाइम मिलता है, that is of 45 minutes. ये वो सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा समय की डिमांड आई जाती है क्योंकि आपको वहाँ पे बहुत सारे सम सॉल्व करने रहते हैं या फिर बहुत सारी जैसे बैलेंस शीट्स वगैरह बनानी रहती हैं अकाउंटेंसी में, या फिर और कुछ यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स आ जाती हैं, टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स आ जाती हैं। उसमें आप देखेंगे accountancy, physics, economics, computer science, informatic practice, then mathematics, applied mathematics, chemistry, ये जो सब्जेक्ट्स हैं इनमें आपको 60 मिनट्स का टाइम मिलेगा। अगेन 60 मिनट्स में आपको 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं आउट ऑफ 50।
Rest of the subjects जो हैं उनके लिए आपको 45 मिनट्स का ही टाइम दिया जाएगा, राइट now. ये सारे सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है, 27 सब्जेक्ट्स की लिस्ट, आप इसे पॉज करके इसे पढ़ सकते हैं। नाउ सेक्शन 3 की अगर हम बात करें, section 3 general knowledge, current affairs, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning, ये इसका Syllabus है। लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग, ये इसका Syllabus है। अगेन जैसे कि मैंने आपको बताया कि 50 क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दिए जाएंगे, 50 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने रहेंगे आउट ऑफ 60, सो टोटल 60 क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। एंड टाइम कितना दिया, दिया जा रहा है, दैट इज ऑफ 60 मिनट्स यहाँ पे आपको टाइम दिया जा रहा है, राइट। सो ये यहाँ पे जो एक काफ़ी जो स्टूडेंट्स हैं उनको सबसे ज़्यादा अगर कहीं पे परेशानी फेस भी करनी रहती है या करनी पड़ रही है तो वो इसमें करनी पड़ रही है, क्योंकि जो भी स्टूडेंट रहता है जो ट्वेल्थ में है खासकर, वो अपनी या तो बोर्ड एग्जाम को लेकर तैयारी करता हुआ पाया जाता है या फिर वो कहीं ना कहीं अगर थोड़ा सा समय निकलता है तो वो स्पोर्ट्स या फिर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में बिजी हो जाते हैं। ये जो चीज़ है, जनरल नॉलेज वाली जो चीज़ है, करंट अफेयर्स वाली चीज़ है, ये कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स की काफ़ी पीछे ही छूट चुकी होती है। सो, अचानक से यहाँ पे जब CUET का एग्ज़ाम आता है तो आपको फिर से इसकी नीड दोबारा से दिखाई देती है और आपके लिए यहाँ पर ये ज़रूरी हो जाता है कि इसको अच्छे से प्लान करें एंड प्लान करके आप इस एग्ज़ाम को दें। नाउ मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहूँगा कि भाई आप लोग इन सब्जेक्ट्स में से कौन से सब्जेक्ट्स की तैयारी कर रहे हैं? आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि भाई आप इन सब्जेक्ट में से कौन से सब्जेक्ट्स की तैयारी कर रहे हैं, सो that हम उन सब्जेक्ट से जुड़ी हुई और कई सारी इन्फॉर्मेशन वीडियोस आपके लिए लेकर आ सकें। सो, इनमें से जो भी सब्जेक्ट के लिए आप रेडी हो रहे हैं वो आप यहाँ पे हमें बता सकते हैं। जिस भी फील्ड के लिए आप रेडी हो रहे हैं वो आप हमें बताइए ताकि हम आपके लिए और बहुत सारी वीडियोस यहाँ पर लेकर आ सकें। चलिए now number of questions per subject, तो मैंने आपको बताया कि भाई जो हमारे लैंग्वेजेस हैं उसमें आपके 50 क्वेश्चंस आते हैं, उसमें से 40 आप अटेम्प्ट करते हैं। अगर सेक्शन 2 की बात करें, अगेन 50 क्वेश्चंस में से 40 अटेम्प्ट करते हैं। सेक्शन 3 की बात करें तो 60 में से आप 50 अटेम्प्ट करते हैं। ये मैंने आपको यहाँ पे ऑलरेडी बताया। नाउ आगे बढ़ते हैं दोस्तों, how do I choose the test. Again कि भाई मैं जब CUET में जाऊंगा, CUET का एग्जाम दूंगा तो मैं किस सब्जेक्ट के लिए एग्जाम दूंगा। मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये बता दूं, फिर से बता दूं कि भाई टोटल जो है आप 10 सब्जेक्ट्स के लिए एग्जाम दे सकते हैं CUET में। इस 10 सब्जेक्ट्स में से कहाँ से चूज कर रहे हैं, तो हमने अभी देखा सेक्शन 1 ए, 1 बी या फिर सेक्शन 2 एंड सेक्शन 3। सेक्शन 3 में तो एक ही एग्जाम है। अब ये इसमें से आप जो हैं टोटल बुके में से आप 10 सब्जेक्ट्स को चूज करके एग्जाम दे सकते हैं। 10 सब, सब्जेक्ट्स के 10 डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स यहाँ पे आप दे, दे सकते हैं। ना ये कैसे तय होगा कि मैं कौन से सब्जेक्ट्स के एग्जाम दूंगा, किसकी तैयारी करूंगा, ये कैसे तय होगा? तो मैंने आपसे कहा कि भाई ये तय करने के लिए आपको कंप्लीटली निर्भर होना पड़ेगा उस यूनिवर्सिटी पे, उस कॉलेज पे एंड उस कोर्स पे जिसको आप टारगेट कर रहे हैं, जिसमें आप अपनी डिग्री पाना चाहते हैं, ग्रेजुएशन करना चाहते हैं। सो, सबसे पहले यहाँ पे भी इन्होंने भी बताया है, हमें सीयूईटी की जो वेबसाइट है उस पर भी बताया गया है कि भाई सबसे पहले you must visit the website of university, organisation और institute where you want to get admission and read carefully the details relating to the courses offered, eligibility and test that you should appear in for admission to the desired course. उसकी जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो भी वहाँ पे आपको दी गई है, एडमिशन पॉलिसी भी वो वहीं पे उनकी वेबसाइट पे आपको देखने को मिलेगी। Your choice of subject, language, GT will depend on the requirements of the desired university, organization, institute. ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया। And you can opt for more one or more of the test as per the requirement of the university. So एक प्रॉपर प्रोसीजर यहाँ पर क्या बनता है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले आप इनकी जो वेबसाइट है, सीयूईटी की जो वेबसाइट है samarth dot C U E T dot A C जो मैंने आपको बताई, उस वेबसाइट पे जाइए। उस वेबसाइट में मैंने आपको पूरी की पूरी लिस्ट दिखाई, यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट वहाँ पे दी गई है। अब उन यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट को आप प्रिंट कर सकते हैं और उसमें से चूज कर सकते हैं कि मैं किस यूनिवर्सिटी को टारगेट करना चाहता हूँ। अगर मैं आ, अपने केस की बात करूं तो जैसे अगर मैं अगर मुझे आज की डेट में ये एग्ज़ाम देना होता तो हो सकता है कि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी, बीएचयू, इस तरह के जितने भी कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ हैं इनको टारगेट करता और उसके अकॉर्डिंग जो है मैं अपनी लिस्ट बनाता। आप जिस भी स्टेट से आ रहे हैं, जिस भी रीजन से आ रहे हैं, आपकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग, आपकी नीड्स ऑफ कोर्स के अकॉर्डिंग ये लिस्ट आपको खुद तय करनी होगी। उसके बाद सिलेक्ट द यूनिवर्सिटी के, उसके बाद जैसे हमने यूनिवर्सिटी तय की, हमें ये तय करना होता है कि भाई जो हम कोर्स चाह रहे हैं क्या वो उस यूनिवर्सिटी में है। वो तय करने के बाद हम यहाँ पे देखेंगे उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी या उस पर्टिकुलर कॉलेज में उस कोर्स को लेने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या एलिजिबिलिटी है और कौन से कौन से कोर्सेज को हमें सीयूईटी में या कौन से कौन से सब्जेक्ट्स के टेस्ट हमें सीयूईटी में देने हैं। नाउ अकॉर्डिंगली आप अपने सब्जेक्ट्स को यहाँ पे तय करते हैं और उनके लिए तैयारी करते हैं। ये जो एग्ज़ाम है सीयूईटी का, ये लगभग 10 से 15 दिन लग हमें देखने को मिलता है कि चलाया जाता है। हर दिन there are 3 slots and आपने जो भी सब्जेक्ट्स चूज किए हैं आपको यहाँ पर स्प्रेड कर दिए जाते हैं और आप उन सब्जेक्ट्स को यहाँ पर हर दिन इन 3 स्लॉट्स के माध्यम से उन सब्जेक्ट्स के लिए आप अपीयर कर सकते हैं। Now there are some other question also, जैसे कि the undergraduate course I want to do is not available in the list of 27 domain subjects being offered by the CUET, what should I do? It is very much possible कि भाई जो ये 27 डोमेन सब्जेक्ट्स हैं आप इनसे बाहर जाकर तैयारी करना चाहते हैं, ऐसे केस में क्या करना पड़ेगा? तो ऐसे केस में आप उस यूनिवर्सिटी को वेबसाइट पे जाइए, जहां पर वो कोर्स मिल रहा है उस कोर्स के लिए उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अलग से रिक्वायरमेंट्स लिखी होंगी कि भाई अगर आप इस पर्टिकुलर कोर्स में आना चाहते हैं तो आपकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, वो वहां पे लिखा हुआ होगा। Now what will be the level of questions for CUET? तो मैंने आपको जैसे कि बताया 2023 में और आगे आने वाले जो 2024 का भी एग्जाम है उसमें CUET का ये जो लेवल है ये हमें ट्वेल्थ बेस्ड लेवल देखने को मिलेगा। जो एग्जाम हम ऑलरेडी देकर जाते हैं ट्वेल्थ का बोर्ड का, उसी लेवल का एग्जाम यहाँ पे CUET में हमें देखने को मिलेगा। टफ कहाँ हो जाता है? जो डोमेन सब्जेक्ट्स हैं वो तो आप जनरली क्या होगा, जो आप अभी ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं वही डोमेन सब्जेक्ट को आप आगे लेकर जाएंगे। Let's say अगर आप अभी कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं तो आप हो सकता है कि बीकॉम के लिए जाएं, राइट? या फिर अगर आप ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड से हैं तो आप बीए हिस्ट्री ऑनर्स के लिए जाएं। अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं तो आप बीएससी केमिस्ट्री में जाएं या फिर बीएससी के किसी और सब्जेक्ट में जाएं स्पेशलाइजेशन के लिए। सो मोस्टली केसेस में यही पाया जाएगा कि जो डोमेन सब्जेक्ट है उसी के लिए आप फर्दर टारगेट करते हैं। सो डोमेन के लिए इतनी ज़्यादा मारामारी नहीं रह जाएगी, ज़्यादा दिक्कत कहाँ आएगी, या तो फिर लैंग्वेज में आएगी या फिर जीके का जो आपका टेस्ट है या जो जीटी टेस्ट है उसमें आएगी। ऑफकोर्स डोमेन के लिए भी हमें मेहनत तो करनी ही रहेगी क्योंकि अगेन कंपटीशन अब सारा यहाँ आ गया। How many attempts can I give in CUET? So क्योंकि CUET का एग्जाम साल में एक बार होता है, so you can appear for once only in this exam in a year. What will be, uh, will a student be allowed to take exam uh, in several subjects listed under section 2 so as to apply to various streams? Now इस चीज़ को समझ कर चलिए कि भाई मैक्सिमम जो सब्जेक्ट्स आप एक बार में CUET के लिए अपीयर कर सकते हैं वो 10 है। अब ये लिस्ट जो है ना, ये 10 लिस्ट जो 10 सब्जेक्ट्स की, ये आप डिसाइड करते हैं डिपेंडिंग ऑन the organisation या यूनिवर्सिटी जहां आप जाना चाहते हैं। सो let's say एक मैं आ, आ, आपके साथ एक एग्जांपल डिस्कस करूं अगर मैं, तो मान लीजिए मैं तीन यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट करता हूं, जिसमें से यूनिवर्सिटी वन है let's say Delhi university, university two है BHU, right, and university two है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। मेरा ये टारगेट है कि भाई इन तीनों ही यूनिवर्सिटी से मैं बीएससी करना चाहता हूँ, राइट, बीएससी let's say करना चाहता हूँ। अब यहाँ पर दिल्ली यूनिवर्सिटी ने मेरे लिए क्या क्राइटेरिया रखा? दिल्ली यूनिवर्सिटी में मेरे लिए क्राइटेरिया रखा कि भाई मुझे एक लैंग्वेज चाहिए होगी, let's say language one and language two, तो मैंने यहाँ पे इंग्लिश एंड हिंदी, इन्होंने हिंदी एंड इंग्लिश का क्राइटेरिया रखा, वो मैंने यहाँ पे की। उसके बाद फिर इन्होंने टारगेट रखा या क्राइटेरिया रखा कि भाई मुझे तीन डोमेन सब्जेक्ट्स जिसमें physics, chemistry and bio require होगी, एंड तीसरा इन्होंने रखा कि मुझे जीटी का ये टेस्ट देना पड़ेगा। सो बेसिकली 1, two three four five six, ये छह सब्जेक्ट्स का इन्होंने मेरे लिए क्राइटेरिया रखा कि मुझे सीयूईटी में अगर यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी से लेट्स से बीएससी करनी है तो मुझे ये चाहिए होगा, सीयूईटी में ये एग्जाम्स को क्लियर करके आना होगा। वहीं पे अगर मैं बीएससी यहाँ से करना चाहता हूँ और मान लीजिए इन्होंने क्या कहा कि भाई आपको सिर्फ हिंदी चाहिए, उसके बाद सिर्फ फिजिक्स एंड केमिस्ट्री या फिर केमिस्ट्री एंड बायो चाहिए, एंड तीसरा इन्होंने भी कहा कि भाई जीटी। सो यहाँ पे कितने सब्जेक्ट्स हो गए, वन टू थ्री एंड फोर। इसी तरह से मान लीजिए एएमयू ने कहा कि भाई अगर आप यहाँ से ये करना चाहते हैं इस कोर्स को तो आपको यहाँ पे इंग्लिश चाहिए, आपको यहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो चाहिए, and there is no requirement for GT, GT required नहीं है। तो यहाँ पे कितने सब्जेक्ट्स हो गए, वन टू थ्री फोर। अब ये चार यूनिवर्सिटीज मेरी टारगेट यूनिवर्सिटीज हैं और चारों यूनिवर्सिटीज में मैं ये कोर्स अगर करना चाहता हूँ तो मैं कितने सब्जेक्ट्स के लिए अपीयर करूंगा सीयूईटी में। तो मैं यहाँ पे देखूंगा कि सबसे ज़्यादा, पहले तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा सब्जेक्ट किसके हैं, अगेन दिल्ली यूनिवर्सिटी, ये तो मुझे अपीयर करने ही होंगे। अब इसमें से it is very much possible कि कुछ कॉमन सब्जेक्ट्स निकल आए, जैसे यहाँ पे निकल आया पीसीबी है, यहाँ पे भी सीबी है, यहाँ पे भी पीसीबी है, तो ये कॉमन सब्जेक्ट निकल आया। तो ये पूरी की पूरी लिस्ट मेरे को इस तरह से डिसाइड करनी रहेगी कि मैं कितने सब्जेक्ट्स के लिए अपीयर करने वाला हूँ, मैक्सिमम सब्जेक्ट्स में कितने ले सकता हूँ। अगेन जैसे कि इसमें बताया गया है टेन सब्जेक्ट्स आप मैक्सिमम यहाँ पे टारगेट कर सकते हैं, राइट। सो इस तरह से आप यहाँ पर तय करते हैं। What is the maximum number of tests that I can, again जैसे कि मैंने आपको बताया टेन सब्जेक्ट्स वो मैक्सिमम है। अब फी की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखिए अलग अलग कैटेगरीज के लिए यहाँ पे अलग अलग फी तय की गई है depending on the number of subjects that you take. So अगर आप अप टू थ्री सब्जेक्ट्स ले रहे हैं एंड जनरल कैटेगरी से आते हैं सेवन फिफ्टी फी है। अप टू थ्री के लिए ओबीसी से अगर आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं तो आप सेवन हंड्रेड देते हैं। अगर आप एस सी एस टी वगैरह कैटेगरी से आते हैं तो सिक्स फिफ्टी देते हैं। अगर आप आउटसाइड इंडिया एग्जाम दे रहे हैं तो थ्री सेवन फाइव जीरो आप देते हैं। इसी तरह से यहाँ पे आप अलग अलग फी पे करते हैं। Now I want to apply to an affiliated college of central university, do I have to appear for CUET? Yes. अगर आप कोई एफिलिएटेड कॉलेज के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं, तो भी आपको सीयूईटी देना पड़ेगा। Now there are various degrees, जैसे कि आप बीए इन म्यूजिक करते हैं या फिर डांस करते हैं, तो उसमें आपको यहाँ पे uh, जो है आपका जो रिटर्न सीयूईटी एग्जाम होगा उसमें तो आपको अपीयर होना ही है, उसके साथ साथ आपको यहाँ पे स्किल टेस्ट के लिए भी अपीयर होना रहेगा।
Will I get weightage of class 12th board marks in admission? The answer is no. No weightage is given in, uh, in CUET or in your admission process when you are talking about board exam results. Definitely जो मैंने आपको पहले कहा था कि भाई आपके मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशन में ट्वेल्थ के मार्क्स को कंसीडर किया जा सकता है। अलग-अलग कॉलेजेस, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज उसमें मिनिमम रिक्वायरमेंट ऑफ मार्क्स लेकर आ सकते हैं कि भाई आपको ट्वेल्थ में इतने नंबर लेकर आने होंगे मिनिमम, तभी आप सीयूईटी का आपका रिजल्ट कंसीडर किया जाएगा। Where do I need to check the eligibility criteria, criteria और subjects tests which I need to take for appearing in 2024 CUET? So मैंने आपको बताया कि भाई ये जो क्राइटेरिया है ये इंस्टीट्यूशन की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा जिसमें आप टारगेट कर रहे हैं एक पर्टिकुलर कोर्स को। Am I eligible to get admission if I have appeared in CUET? CUET में अपीयर करना यानी कि सीयूईटी में बैठकर वापस आ जाना is not the only requirement जिसके बेसिस पे आपको सीयूईटी के बेसिस पे आपको एडमिशन मिल जाएगा। इसमें भी आप जानते हैं क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि भाई आपको सारे के सारे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज हैं उस कॉलेज के जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं उन्हें फुलफिल करना होगा। प्लस क्योंकि कंपटीशन तो यहाँ पे भी है, नंबर्स का क्राइटेरिया सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, सिर्फ सीयूईटी के एग्जाम में बैठकर थोड़ा बहुत अटेम्प्ट करके आ जाना, उससे आपको एडमिशन कहीं तो मिल ही जाएगा ऐसा कह देना इट इज़ नॉट राइट। आपको कॉलेज, जिस भी कॉलेज को आप टारगेट कर रहे हैं उसकी क्राइटेरियाज को देखकर चलना पड़ेगा। Do I have to mention the name of university participating, uh, participating institution in my application form? यानी कि जब आप सीयूईटी का फॉर्म भर रहे हैं तो क्या उस सीयूईटी के फॉर्म में आप अपने टारगेट यूनिवर्सिटी, टारगेट इंस्टीट्यूशन का नाम लिखेंगे? द आंसर इज यस, क्योंकि जो आपका सीयूईटी का डेटा है ये उस लिस्ट के बेसिस पे या उस मेंशनिंग ऑफ नेम के बेसिस पे ही उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी को भेजा जाएगा जिसको आप टारगेट कर रहे हैं, और उसके बाद ही वो यूनिवर्सिटी आपकी काउंसलिंग के लिए आपको बुलाएगी। ना, how many universities can be chosen by a candidate at the time of registration? तो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज को चूज करने की कोई लिमिट नहीं है। लास्ट ईयर ऐसा हुआ था कि कुछ एक हमारे स्टूडेंट्स ने सिर्फ एक दो यूनिवर्सिटीज को चूज किया, बाद में उन्होंने हमें आके बताया कि हमने सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी को ही चूज किया है। दिल्ली यूनिवर्सिटी में फिर उनका वो अच्छी बात है, अलग बात है कि वो एडमिशन हो गया, लेकिन यहाँ पर मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ को आप टारगेट करके चल सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, मैक्सिमम सब्जेक्ट्स जो है वो 10 ही आप यहाँ पे लेकर चल सकते हैं, वो एक रिस्ट्रिक्शन है। Do we have to give our preference for any university? अब आपने लेट्स से 4 यूनिवर्सिटीज़ को यहाँ पे टारगेट कर रखा है, अब 4 यूनिवर्सिटीज़ में आप कोई प्रेफरेंस नहीं देते हैं, उसमें तो उनकी ऊपर डिपेंड होगा ना। लेट्स से आपने 4 यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट किया, अब उन चारों में से आपके मार्क्स किस में अच्छे आ रहे हैं, किसके हिसाब से अच्छे आ रहे हैं, उसमें आपका एडमिशन हो जाएगा। I am currently studying in class twelfth with subject of physics, chemistry Maths and bio, can I opt for geography honours? Can I take the combination of domain subjects geography, bio, chemistry from my CUET 2023-2024, now it is 2024, or do I have to opt only for the test relating to subjects which I had studied in class 12th? Now जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि न्यू एजुकेशन जो पॉलिसी आई है, उस पॉलिसी आने के बाद हमें काफ़ी फ्रीडम मिला है। अब सरकार ये चाहती है कि भाई हम अलग-अलग सब्जेक्ट्स को कंबाइन करके अपने इंटरेस्ट के हिसाब से पढ़ें, बट then again कहीं ना कहीं बॉल अभी भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ के पाले में है। वो बताते हैं कि भाई क्या एक ऐसा स्टूडेंट जिसने क्लास ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम ली हुई थी, क्या वो स्ट्रीम चेंज करके दूसरी स्ट्रीम में हमारे पास आ सकता है या नहीं। जैसे कि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की अपने ही एग्जाम्पल की बात करूं, जब मैंने यहाँ पे ग्रेजुएशन किया था तो मैं कॉमर्स बैकग्राउंड से था एंड मैं बीए यानी ह्यूमैनिटीज़ बैकग्राउंड में मैं स्विच कर पाया था, क्योंकि उसमें भी मार्क्स मांगे गए थे ट्वेल्थ के, तो it was easy, comparatively easy. But यहाँ पे भी आप जिस यूनिवर्सिटी में टारगेट करना जा रहे हैं, लेट्स से आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही टारगेट करने जा रहे हैं, वहाँ पे अगर आप बीए हिस्ट्री ऑनर्स करना चाहते हैं तो उस हिस्ट्री ऑनर्स करने के लिए आपको सीयूईटी में कौन से सब्जेक्ट्स में अपीयर करके उसमें पास होकर आना होगा, अच्छे नंबर लाने होंगे, वो वहाँ पे लिखा हुआ होगा। तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर उन सब्जेक्ट्स के लिए अपीयर करने की आज़ादी है। Now what is the minimum number of domain subjects one may apply? Now maximum number is 10. Domain इसमें से आप एक रखें या एक भी नहीं रखें, that is up to you. So there is no minimum number of domain subjects. Domain subjects माने क्या? सेक्शन 2 के जो हमारे सब्जेक्ट्स थे वो यहाँ पे पूछे गए। Now I want to opt Hindi in language test, but I want to appear in other tests in English medium. Now please understand कि लैंग्वेज टेस्ट एंड मीडियम में डिफरेंस है। आप लैंग्वेज टेस्ट के लिए जब अपीयर हो रहे हैं, जैसे मैंने अभी बीएचयू वाला एग्जांपल भी लिया कि भाई मैं हिंदी वहां पर, उन्होंने मेरे से कहा कि भाई अगर आप यहाँ पे पीसीबी यानी कि बीएससी करना चाहते हैं तो आपको लैंग्वेज जो है वो हिंदी लेकर आनी ही होगी। It is just an example, right. तो मेरे को वहां पे लैंग्वेज हिंदी में अपीयर होना पड़ेगा, लेकिन मैं अलग से अपना मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन भी बताता हूँ, राइट। सो एक बार फिर से मैं उस एग्जाम्पल पे आपको लेकर चलता हूँ सो that एक बेटर क्लैरिफिकेशन आपको मिल सके, राइट। हाँ, so okay, where is that example? हाँ, ये एग्जाम्पल है। सो लेट्स से मैं बीएससी बीएचयू में यहाँ पर पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ या जाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब मुझे यहाँ पर उन्होंने लैंग्वेज का कहा कि आपको हिंदी लैंग्वेज में अपीयर होना होगा सीयूईटी में। ये लैंग्वेज मैंने अपीयर हुआ, बट इसका मतलब ये नहीं है कि जो मेरा केमिस्ट्री एंड बायो का पेपर होगा वो भी मुझे हिंदी में देना होगा, ऐसा नहीं है। केमिस्ट्री एंड बायो के लिए मैं अपनी मीडियम ऑफ लैंग्वेज जो है वो 13 लैंग्वेजेस में से कोई भी चूज कर सकता हूँ। उस मीडियम ऑफ लैंग्वेज में मुझे केमिस्ट्री एंड बायो के लिए अपीयर होने की आज़ादी मिल जाएगी, राइट। सो यहाँ पे भी यही क्वेश्चन है कि भाई जो मैं लैंग्वेज चूज कर रहा हूँ क्या ज़रूरी होगा कि उसी लैंग्वेज में मैं बाकी के पेपर भी दूं? सो, यहाँ पे मैंने लैंग्वेज, जैसे कि मेरा सेक्शन वन है, सेक्शन वन ए है एंड वन बी है, मान लीजिए वन ए में से मैंने हिंदी चूज कर ली। अब सेक्शन टू का जो पेपर होगा या फिर सेक्शन थ्री का जो पेपर होगा, क्या वो भी मुझे कंपलसरीली हिंदी में ही देना होगा? ऐसा जरूरी नहीं है। इसके लिए मैं अपना लैंग्वेज मीडियम जो है वो इंग्लिश भी रख सकता हूँ या बाकी जो थर्टीन लैंग्वेजेस सेक्शन वन में दी गई हैं उनमें से कोई भी रख सकता हूँ। चलिए, I am humanities student, I want to pursue my graduation in psychology, but I don't have psychology as a subject in class twelfth. Do I have to fill psychology as domain specific subject? Again, ये भी किसके, कौन डिसाइड करेगा? ये भी हमारी वो यूनिवर्सिटी, वो कॉलेज डिसाइड करेगा जिसमें हम एडमिशन लेना चाहते हैं। सवाल क्या मैं दोबारा बता दूं, मैंने ट्वेल्थ में let's say चार सब्जेक्ट्स लिए हुए थे, एक इंग्लिश था, फिर सोशियोलॉजी था, या फिर सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री लिया हुआ था, राइट। अब मैं यहाँ पे, अब मेरा मन बन गया कि मुझे साइकोलॉजी ऑनर्स करना है, तो क्या मुझे डोमेन सब्जेक्ट में, जब मैं सीयूईटी के लिए अपीयर हो रहा हूँ तो डोमेन सब्जेक्ट में मुझे साइकोलॉजी में अपीयर करना होगा, या फिर मैं अपने वो जो पहले के ट्वेल्थ के सब्जेक्ट से उन्हीं के, उन्हीं को डोमेन सब्जेक्ट बना के मैं अपीयर करके और साइकोलॉजी ऑनर्स में एडमिशन ले लूंगा। तो इसका जवाब क्या कह गया कि भाई अपने उस कॉलेज को चेक करो, उसकी वेबसाइट पे चेक करो कि वो इस पर्टिकुलर ऑनर्स सब्जेक्ट के लिए कौन सी सीयूईटी की डोमेन सब्जेक्ट की नॉलेज आपसे मांगते हैं। Now what is the minimum maximum age criteria? So minimum maximum age criteria जो है 2023 या 24 में हमें कोई देखने को नहीं मिल रहा है। अब यहाँ पर एडमिशन इन एनी यूनिवर्सिटी जो है is subject to age criteria that may be applicable as per their rules. So वो यूनिवर्सिटी जो है वो खुद से डिसाइड कर सकती है भाई हम कौन सी, क्या एज हमारी क्राइटेरिया होगी, लेकिन यहां पर हमें देखने को नहीं मिलता। ठीक है, will the question paper appear in bilingual और only in English? So basically question paper जो है ना, यहाँ पे जो सीयूईटी का क्वेश्चन पेपर होगा वो बाइलिंगुअल होगा। बाइलिंगुअल में कौन सा, कौन सी लैंग्वेजेस आ जाएंगी? सो, इसमें एक इंग्लिश लैंग्वेज होगी। जैसे मान लीजिए हम सेक्शन टू की बात करें, सेक्शन टू या सेक्शन थ्री की बात करें, तो आपने मान लीजिए मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन है वो आपने let's say Assamese ले लिया। सो, एक तो असमीज में ये दोनों पेपर आएंगे, जो भी सेक्शन टू से पेपर आप चुनेंगे या सेक्शन थ्री से चुनेंगे, एक तो असमीज में आएंगे एंड दूसरा इंग्लिश में आपको वो मिलेंगे ही मिलेंगे। सो, इस तरह से बाइलिंगुअल यहाँ पे आपका पेपर रहता है। अब हमें यह भी देखने को मिलता है कि भारतीय यूनिवर्सिटीज में बहुत सारे एनआरआईज भी आते हैं एंड फॉरेनर्स भी आते हैं। तो एनआरआईज के लिए क्या क्राइटेरिया है, क्या वो सीयूईटी में अपीयर होंगे या फिर फॉरेनर्स जो हैं क्या वो सीयूईटी में अपीयर होंगे तभी उन्हें भारत की यूनिवर्सिटीज में एडमिशन मिलेगा? ये कैसे तय होगा? ये उस पर्टिकुलर कॉलेज, उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के क्राइटेरिया पे तय होगा, वो क्या चाहते हैं। नाउ हमें देखने को मिलता है कि अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में कोटाज होते हैं। लेट्स से दिल्ली यूनिवर्सिटी में एनआरआई कोटा है, आप वहाँ पे अगर कोई एनआरआई आकर let's say BA history honours ही करना चाहता है तो उसके लिए उस पर्टिकुलर कॉलेज की वेबसाइट पे जाना होगा, वहाँ पे ये देखना होगा कि एनआरआई कोटा है कि नहीं, एंड एनआरआई कोटा में अगर कोई स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहता है बीए हिस्ट्री ऑनर्स में ही लेट्स से, तो वहाँ पर उसे कौन से कौन से डोमेन सब्जेक्ट्स को क्लियर करके आना होगा या करने की ज़रूरत है भी कि नहीं, वो सब उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी, उस पर्टिकुलर कॉलेज की वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। सिमिलरली फॉरेन फॉरेन नेशनल्स के केस में भी हमें ऐसा ही देखने को मिलने वाला है, जो कि उनकी वेबसाइट पे हमें देखने को मिलेगा कि भाई, आई मीन कॉलेज की वेबसाइट पे हमें देखने को मिलेगा कि भाई पर्टिकुलर जो कॉलेज है उसमें एडमिशन फॉरेन नेशनल्स को कैसे दिया जा रहा है। नाउ CUET 2023 की अगर हम बात करें स्पेसिफिकली, हमें देखने को मिला था कि भारत के बाहर भी 24 सिटीज़ में इसे कंडक्ट कराया गया था। और आपने अभी अगर फीस स्ट्रक्चर भी देखा हो तो हमें ये देखने को मिला कि भाई 24 आई मीन जो फीस स्ट्रक्चर है वो आउटसाइड इंडिया सेंटर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा रखा गया है। सो, इस बार भी उम्मीद है कि ये आउटसाइड इंडिया जो CUET है वो कराया जाएगा और जो बाहर रहने वाले एनआरआईज हैं एंड जो बाहर रहने वाले फॉरेन नेशनल्स हैं जो भारत में आके पढ़ना चाहते हैं उनके लिए ये फ़ायदेमंद रहने वाला है। ये कुछ बेसिक जानकारी आज हमने डिस्कस की CUET से जुड़ी हुई। आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि और कौन सी कौन सी बातों पर आपको जानकारी चाहिए, कौन से कौन से CUET से जुड़े हुए मुद्दों पर आपको जानकारी चाहिए। हम आने वाले दिनों में आपकी CUET में सहायता करने के लिए और कई सारी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे, जहां पर आप जो जो सब्जेक्ट्स को पढ़ना चाहेंगे, जो जो डोमेन सब्जेक्ट्स को पढ़ना चाहेंगे या फिर सेक्शन वन, सेक्शन टू, सेक्शन थ्री से जुड़े हुए जिन सब्जेक्ट्स को भी पढ़ना चाहेंगे, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, सो दैट उसके अकॉर्डिंग हम आपके लिए यहाँ पर वीडियोस लेकर आ सकें। आज की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर एक बार मुलाकात होगी। Till then, thank you and good luck to you all. Thank you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।